NFT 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 मतलब हर जगह कच्चा बादाम सॉन्ग के बाद, यहाँ पे पुष्पा मूवी सॉन्ग के बाद आपको यही सुनने को मिलती है कि NFT के साथ ये पिक्चर इतने का बिक गया, ये इतने का बिक गया, ये चीज़ इतने का बिक गया। मतलब हर जगह आप न्यूज़पेपर खोल लो, सोशल मीडिया खोल लो, तो मतलब हर जगह आपको यही NFT NFT ही देखने को मिलता है। तो ये सब देख के कहीं ना कहीं आपके मन में भी क्यूरियोसिटी आती होगी कि आखिर ये NFT क्या चीज़ है, हम भी जो ज़रा जाने। एंड साथ ही एक और टर्म आता होगा मेटामास्क, तो आखिर ये मेटामास्क क्या है एंड साथ ही हम किस तरह metamask wallet को क्रिएट कर सकते हैं एंड opensea के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो don't worry दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बहुत ही एक सिंपल वे, बहुत ही एक आसान भाषा में आपको समझाने वाला हूँ कि आखिर ये मेटामास्क क्या चीज़ है, NFT क्या चीज़ है एंड किस तरह से आप मेटामास्क जो वॉलेट है उसे आप क्रिएट करके अपने opensea में कनेक्ट कर सकते हो। मतलब हर चीज़ आपका क्लियर होने वाला है, बहुत ही एक आसान एंड बहुत ही एक ईजी लैंग्वेज में। तो वीडियो आपके लिए दोस्तों बहुत ही यूजफुल होने वाली है। बस मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगा, वीडियो को आप मिस मत करना। हर जो भी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ हर चीज़ को बस अच्छी तरह से आप दो चार पाँच मिनट यहाँ पे आप देना एंड हर चीज़ को अच्छी तरह से देख लेना। तो नेक्स्ट टाइम अगर आपसे कोई पूछे कि NFT क्या होता है तो डेफिनेटली मैं कह सकता हूँ आप उसे जवाब दे सकते हो एंड आपका जो भी माइंड में जो भी सवाल है NFT को लेके वो सारा चीज़ आपका क्लियर होने वाली है। तो चलिए करते हैं वीडियो को फटाफट start without wasting a second. तो दोस्तों अब सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं आखिर ये NFT है क्या चीज़। तो अगर मैं आपको सिंपल तरीके सिंपल वे में बताऊँ तो NFT एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ की दोस्तों आप अपने डिजिटल आर्ट, डिजिटल आर्ट मतलब दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन अपने लैपटॉप में कोई भी ड्राइंग बनाते हो, साथ ही दोस्तों अगर आप वीडियो क्रिएटर वीडियो बनाते हो या फिर आप म्यूजिक वगैरह बनाते हो, तो ये सब दोस्तों डिजिटल आर्ट हो गया। तो दोस्तों इस सब डिजिटल आर्ट को आप NFT प्लेटफॉर्म पर बेच सकते हो बेच सकते हो एंड साथ ही आप इसका कुछ प्राइस रख सकते हो। मान लो कि आपने अपने लैपटॉप अपने फ़ोन पे एक ड्राइंग बनाया एंड आप इसे NFT प्लेटफॉर्म पे बेचना चाहते हो, साथ ही आप इसका कुछ प्राइस रख सकते हो। तो अगर सामने वाले को अगर आपका ये जो आर्ट है, ये जो डिजिटल आर्ट है, इसे खरीदना है तो सिंपली से आप जो भी प्राइस रखे हो इसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे क्रिप्टो कॉइन्स दिया जाएगा। एंड साथ ही यहाँ पे एक और सवाल आ जाता है कि कौन सा क्रिप्टो कॉइन्स आपको दिया जाएगा, आपने जो भी अपना ड्राइंग बेचा है तो उसके अकॉर्डिंग आपको कौन सा क्रिप्टो कॉइन्स दिया जाएगा। तो ये सब टोटली डिपेंड करता है दोस्तों आप कौन से मार्केट प्लेट कौन से मार्केट प्लेटफॉर्म पे आप अपने NFT अपने डिजिटल आर्ट्स को बेच रहे हो। लाइक एक सबसे पॉपुलर NFT साइट्स है, एक NFT प्लेटफॉर्म है, उसका नाम है opensea। तो जो कि दोस्तों इस opensea प्लेटफॉर्म पे यहाँ पे दोस्तों इथीरियम क्रिप्टो कॉइन्स को एक्सेप्ट किया जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप अपने कोई भी डिजिटल आर्ट्स को बेचते हो तो यहाँ पे आपको उसके बदले में इथीरियम करेंसी को दिया जाएगा। एंड एक और, और बहुत सारे इसी तरह के बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ की दोस्तों आपको अलग अलग तरह के क्रिप्टो कॉइन्स को एक्सेप्ट किया जाता है। एंड यहाँ तक कि बहुत सारे ऐसे भी प्लेटफॉर्म हैं जहाँ की दोस्तों करेंसी कोई भी एक्सेप्ट किया जाता है, यूएस डॉलर वगैरह को एक्सेप्ट किया जाता है। तो ये सब जो टोटली डिपेंड करता है कि आप अगर अपने आर्ट्स को बेचते हो तो यहाँ पे आपको उसके बदले में कौन से क्रिप्टो करेंसी दिया जाएगा। तो ये सब टोटली आप कौन से प्लेटफॉर्म को चूज कर रहे हो इस पर डिपेंड करती है। बेसिकली दोस्तों NFT का फुल फॉर्म होता है नॉन फंजिबल टोकन। तो इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब बहुत ही सिंपल है, जो भी आप डिजिटल आर्ट्स को बेच रहे हो NFT प्लेटफॉर्म, तो हर डिजिटल आर्ट, हर वो चीज़ जो आप बेच रहे हो उसका एक अलग वैल्यू है, आप उसके साथ किसी और चीज़ को चेंज नहीं कर सकते हो। लाइक अगर बात करें बिटकॉइंस वगैरह, क्रिप्टो करेंसी का जो भी कॉइन्स है, तो अगर दोस्तों आपके पास एक इथेरियम कॉइन्स है एंड साथ ही दोस्तों अगर आप चाहते हो कि किसी और कॉइन में आप इसे चेंज करना, तो सेम वैल्यू करके आप इसे एक्सचेंज कर सकते हो। बट यहीं पे बात करें NFT में, तो NFT में आप ऐसा नहीं कर सकते हो। आप जो भी चीज़ बना रहे हो, जो भी डिजिटल आर्ट्स बना रहे हो, उसका अपना एक अलग वैल्यू, तो इसे आप किसी के साथ चेंज नहीं कर सकते हो, इसके साथ आप किसी को एक्सचेंज नहीं कर सकते हो, रिप्लेस नहीं कर सकते हो। तो दोस्तों आप बहुत ही एक आसान तरीके, बहुत ही आसान वे में आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा कि आखिर ये NFT है क्या चीज़। तो अब नेक्स्ट एक और सवाल आता है कि आखिर ये मेटामास्क क्या चीज़ है एंड किस तरह से हम ये इसे क्रिएट कर सकते हैं। तो पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि मेटामास्क है क्या चीज़। तो मेटामास्क समझाने के लिए मैं आपको एक एग्जांपल लेके समझाता हूँ। मानो कि आप इंडिया में रहते हो, तो इंडिया में रहते हो तो अगर आपको किसी को पैसा भेजना है, किसी से पैसा मंगाना है, तो उसके लिए यहाँ पे आपको एक मीडिएटर चाहिए ना, एक बैंक चाहिए ना। कि अगर आप मान लो कि किसी को पैसा भेजना चाहते हो, अगर आपका भाई कहीं दूर रहता तो अगर आप उसे पैसा भेजना चाहते हो तो आप खुद तो जाके देते नहीं हो, तो आप बैंक का सहारा लेते हो, तो आप बैंक में जमा करते हो, बैंक आप वहाँ पे पैसा उसके अकाउंट में पहुँचा देता है। सिंपली उसी तरह से यहाँ पे दोस्तों आप जिस भी प्लेटफॉर्म पे कुछ भी सामान खरीदोगे, लाइक अगर आप opensea प्लेटफॉर्म पे यहाँ पे कोई आप एक चीज़ खरीदना चाहते हो, एक डिजिटल आर्ट्स को खरीदना चाहते हो, तो उसको खरीदने के लिए तो दोस्तों यहाँ पे आपको पैसा भेजना पड़ेगा। तो पैसा भेजने के लिए तो दोस्तों आपको एक अकाउंट चाहिए, एक अकाउंट चाहिए जिसके थ्रू आप दोस्तों उसे पैसा भेज सकते हो, या फिर आप कोई भी चीज़ खरीदते हो तो आपको कोई पैसा भेज सकता है। तो सिंपल लैंग्वेज में आप समझो कि ये NFT का एक बैंक है, NFT का एक ये बैंक है जिसके माध्यम से दोस्तों आप किसी भी चीज़ को अगर खरीदते हो तो उसे पैसा भेज सकते हो, अगर आपसे वो कुछ चीज़ खरीदता है तो आपको ये पैसा भेज सकता है। तो दोस्तों अब नेक्स्ट चलिए देखते हैं किस तरह से हम एक मेटामास्क अकाउंट को, एक metamask wallet को बना सकते हैं एंड किस तरह से हम किसी भी NFT platform, NFT market place से इसे कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं अभी आपको एक मेटामास्क अकाउंट बना के दिखाऊंगा एंड साथ ही दोस्तों opensea वेबसाइट पे, opensea प्लेटफॉर्म पे इसे मैं आपको कनेक्ट करके दिखाऊंगा। तो चलिए मैं आपको अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे ले चलता हूँ एंड साथ ही आपको सारा प्रोसेस दिखाता हूँ।
तो दोस्तों मैं सिंपली से आ चुका हूँ अपने फ़ोन के होम स्क्रीन। तो चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं किस तरह से हम अपने एक मेटामास्क में वॉलेट बना सकते हैं, एक अकाउंट बना सकते हैं एंड फिर नेक्स्ट बनाने के बाद किस तरह से उसे opensea प्लेटफॉर्म, opensea मार्केट प्लेस पे यहाँ पे उसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर आपने मेटामास्क एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो अगर आपके पास आईओएस डिवाइस है या फिर एंड्रॉयड डिवाइस है तो दोनों के प्ले स्टोर में आपको, दोनों के ऐप स्टोर में यहाँ पे दोस्तों आपको मेटामास्क एंड opensea एप्लीकेशन मिल जाएगी। तो दोनों को सबसे पहले आप जाके डाउनलोड कर लो। डाउनलोड करने के बाद आपको नेक्स्ट करना क्या होगा दोस्तों, सिंपली से यहाँ पे आपको सबसे पहले मेटामास्क अकाउंट को ओपन कर लेना होगा। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे वेलकम स्क्रीन आपके सामने खुल के आ जाएगी। उसके बाद आपको सिंपली से करना क्या है, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिया गया है। फर्स्ट दिया गया अगर आपके पास ऑलरेडी से अकाउंट है तो सिंपली से आप अपने फेज के द्वारा इसे रिकवर कर सकते हैं, इसमें लॉगिन कर सकते हैं। एंड सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे आप क्रिएट ए न्यू वॉलेट। तो चलिए सिंपली से हम सेकंड वाले option create a new wallet पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद सिंपली से यहाँ पे सबसे पहला एक ऑप्शन आया कि क्रिएट पासवर्ड। तो सिंपली से आप अपना पासवर्ड को यहाँ पे क्रिएट कर लो, जिस भी पासवर्ड के साथ आप इस मेटामास्क अकाउंट को, इस मेटामास्क एप्लीकेशन को यहाँ पे आप सिक्योर करना चाहते हो, इसे आप पासवर्ड लगाना चाहते हो तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आप एक पासवर्ड सेट कर लो। पहले पासवर्ड इंटर करने के बाद सिंपली से यहाँ पे नीचे में आपको एक टर्म्स एंड कंडीशन वगैरह ऑप्शन आ रहा है, सिंपली से इस पर आप क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद अगर आप रिमाइंड भी करना चाहते हो, पासवर्ड अपने फ़ोन में अपने डिवाइस में सेव करना चाहते हो तो रिमाइंड भी कर सकते हो, वरना नहीं भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। सिंपली से नीचे आपको क्रिएट पासवर्ड का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली से आप इस पर क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो वॉलेट है क्रिएटिंग हो रहा है। क्रिएटिंग होने के बाद नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हो सिक्योर वॉलेट। तो यहाँ पे आप ये वीडियो देख सकते हो, ये जो वीडियो है इसे आप देख के आप देख जान सकते हो किस तरह से आप अपने जो भी वॉलेट है इस अकाउंट को किस तरह से आप ज़्यादा सिक्योर बना सकते हो। अगर आप चाहते हो तो वीडियो को देख सकते हो। तो देखने के बाद आपको नेक्स्ट करना क्या होगा, सिंपली से यहाँ पे नीचे आपको एक स्टार्ट का बटन दिख रहा है तो सिंपली से आप यहाँ पे क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। यहाँ पे बोल रहा है कि, कि अगर आप अपना पासवर्ड को भूल जाते हो फ्यूचर में तो आप उसे फॉरगेट नहीं कर सकते हो। लाइक किसी भी और एप्लीकेशन की बात करें तो वहाँ पे अगर आप अपना पासवर्ड को भूल जाते थे तो ईजिली से रिकवर कर लेते थे ईमेल के थ्रू, नंबर के थ्रू। बट यहाँ पे आपको ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे बस एक ऑप्शन है, यहाँ पे आपको एक फेज दिया जाएगा, उस फेज को आप कहीं नोट डाउन करके रख लो। जब भी फ्यूचर में आप अपने पासवर्ड को भूलोगे तो सिंपली से उस फेज को अगर आप इंटर करोगे तभी आप अपने अकाउंट को, पासवर्ड को रिकवर करोगे, अपने अकाउंट को रिकवर कर पाओगे, नहीं तो आपको और कोई ऑप्शन नहीं है। तो सिंपली से यहाँ पे आप अपना जो यहाँ पे आपको एक फेज दिया जाएगा उस सभी फेज को नोट डाउन कर लो, कॉपी पे कर लो या फिर कहीं पे नोट पेड पे करके आप सिंपली से उसे सेव कर लो। नेक्स्ट सिंपली से ये सब आप बात जान गए तो आप सिंपली से आपको नीचे स्टार्ट का बटन दिख रहा है, सिंपली से आप इस पर स्टार्ट कर दो। स्टार्ट करने के बाद वही जो पासवर्ड आपने स्टार्टिंग में लगाया था, जो भी पासवर्ड को क्रिएट किया था, सिंपली से आप यहाँ पे एंटर कर दो। पासवर्ड एंटर करने के बाद सिंपली से दोस्तों यहाँ पे आपको कन्फर्म का ऑप्शन देखने को मिला, सिंपली से इस पर आप क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, जैसे ही मैं यहाँ पे रिवील करूँगा आपके सामने मेरा जो अकाउंट का जो भी फेज है, जिस फेज के अकॉर्डिंग हम इस फेज के हेल्प से अपने जब फ्यूचर में पासवर्ड भूल जाए वो दोस्तों यहाँ पे इस फेज के द्वारा हम उसे रिकवर कर सकते हैं, अपने अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको फेज दिखाता हूँ। तो ये जो फेज लिखा हुआ है सिंपली से इसी फेज के द्वारा मैं भी अपने अकाउंट को फ्यूचर में रिकवर कर सकता हूँ। तो इस जो भी फेज, जो भी यहाँ पे वर्ड्स वगैरह आपको लिख के दिया गया, इस वर्ड को आप अच्छी तरह से कहीं पे नोट फेट कर लो, नोट कर लो कि आप फ्यूचर में आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं हो। तो सिंपली से यहाँ पे आपको ये सब याद करना है, आगे आपको इसका काम होगा। सिंपली से सबसे पहले इसे आप अपने कॉपी में नोट डाउन करके रख लो। नोट डाउन करने के बाद आपको नेक्स्ट करना है, सिंपली से आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे देख रहे हो कि जो भी अभी आपको फेस वगैरह अभी जस्ट पहले थोड़ी देर पहले आपको दिखाया गया था, वो सभी फेज को आपको जैसे जिस भी नंबर अकॉर्डिंग नंबरिंग बाय जैसे जो जो वर्ड लिखा हुआ था सिंपली सारा चीज़ आप यहाँ पे अब इंटर करो। तो सिंपली से आपने नोट डाउन कर ही लिया होगा। तो चलिए अब सिंपली से जो भी हमें वर्ड्स वगैरह मिला था सिंपली से यहाँ पे हम ऐसे भर देते हैं। तो जैसे ही दोस्तों जिस भी अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे लास्ट पेज वगैरह दिया गया था उसे आप उसी अकॉर्डिंग यहाँ पे इंटर कर देते हो। सिंपली से नीचे आपको दिख रहा है सक्सेस लिखा आ जाएगा, तो सक्सेसफुल आपको यहाँ पे लिखा आ जाएगा। उसके बाद करना क्या, नेक्स्ट जस्ट आपको नीचे कंप्लीट लिख रहा हुआ है, कंप्लीट बैकअप। तो सिंपली से आप इस पर क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि कंग्रेचुलेशन, जो आपका वैलेट था, जो भी आपका अकाउंट था वो आपका यहाँ पे कम्प्लीटली से बन चुका है। सिंपली से आप यहाँ पे डन कर दोगे। डन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह का आपका जो मेटा वॉलेट का यहाँ पे इंटरफेस निकल के आ चुका है। तो आगे अगर डिटेल्स में बताने लगा हूँ कि किस बटन का क्या काम है तो बहुत लॉन्ग वीडियो बन जाएगी। तो उसके लिए कभी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको पूरे डिटेल के साथ बताऊंगा किस तरह से आप इसे इस वॉलेट को यूज़ कर सकते हो। तो चलिए आप नेक्स्ट वॉलेट तो बन चुका है, अब किस तरह से हम ओपनसी प्लेटफॉर्म पे इसे इस वॉलेट को कनेक्ट कर सकते हो। उसके लिए सिंपली से आपको करना क्या होगा, यहाँ पे ओपनसी को ओपन कर लेना होगा। एप्लीकेशन को आपने अगर ऑलरेडी से डाउनलोड कर लिया है, अगर नहीं किया तो जाके जल्दी से डाउनलोड कर लो। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको निकल जाएगा, वेलकम टू ओपनसी। तो सिंपली नीचे कंटिन्यू का बटन है, तो सिंपली से आप इस पर क्लिक कर दो। कंटिन्यू करने का नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे आपको सामने दिखा रहा है मेटामास्क, ट्रस्ट वॉलेट, मतलब इसी तरह के और भी बहुत सारे वॉलेट, अगर जिसमें भी आपका अकाउंट है तो आप इजीली से यहाँ से आप कनेक्ट कर सकते हो। सिंपली से अभी लास्ट टाइम मैंने मेटामास्क के साथ अपना वॉलेट को बनाया था, सिंपली से इसके साथ ही मुझे ये कनेक्ट करना है। सिंपली से यहाँ पे आपको मेटामास्क दिख रहा है, तो सिंपली से आप इस पर क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये थोड़ा देर लोडिंग होगा। लोडिंग देने के बाद ये डायरेक्ट रिडायरेक्ट कर देगा आपको जो आपका एप्लीकेशन है मेटामास्क पे। सिंपली से जो भी पासवर्ड आपने सेव किया था अभी लास्ट टाइम, उस पासवर्ड को सिंपली से आप यहाँ पे एंटर कर दो। पासवर्ड इंटर करने के बाद सिंपली से नीचे आपको लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली से आप लॉगिन पे क्लिक कर दो। जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन कर लेते हो, यहाँ पे सिंपली से आपके सामने ऑप्शन निकल गया जाती है कंटिन्यू टू दिस साइड। तो नीचे आपको कनेक्ट का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली से आप इस पर क्लिक कर सकते हो। क्लिक करने का नेक्स्ट सिंपली से आप देख सकते हो आपका अकाउंट यहाँ पे आपका जो वॉलेट है यहाँ पे metamask wallet वो सिंपली से ओपनसी से कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे आप ओपनसी एप्लीकेशन को मैं अभी आपको ओपन करके दिखाता हूँ।
यहाँ पे देख सकते हो सिंपली से आपका जो मेटामास्क का अकाउंट था, जो भी वॉलेट था, वो सिंपली से इस पर सिंपली से यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। यहाँ से आप देख सकते हो।
तो दोस्तों आई होप कि आपके मन में जो भी सवाल था कि NFT क्या चीज़ है, metamask wallet क्या चीज़ है, हम किस तरह से metamask wallet को बना सकते हैं एंड कनेक्ट कर सकते हैं opensea जैसे प्लेटफॉर्म से, ये सब सवाल आपके मन से क्लियर हो चुका होगा। एंड आई होप कि दोस्तों आपको वीडियो भी पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक कर देना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर से जरूर कर देना। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इसी तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट टाइम।